काजी महाराज एगो इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने का सोच रहे हैं, लेकिन अभी तक कोनो इलेक्ट्रिक स्कूटर पसंद नहीं आई। तो ये पांच गो इलेक्ट्रिक स्कूटर बहुत ही जल्द इंडिया में आने वाली है, जो ना में से आपको कोनो ना कोनो पसंद जरूर आ जाएगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं top five upcoming electric scooter in India 2024। और ये में से तो एक दो ऐसा इलेक्ट्रिक स्कूटर है जो उनकी बहुत जल्दी आने वाली है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि अगर वो इलेक्ट्रिक स्कूटर आएगी तो आपको पता चल सके, क्योंकि हम वीडियो बनाएंगे। और आपका एगो सब्सक्राइब करने से हमारा बहुत मनोबल बढ़ जाता है। आपको एगो सब्सक्राइब करने से तो कुछ नहीं जाएगा, लेकिन हमारा बहुत भला हो जाता है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं पांचवा पोजीशन से। तो पांचवा पोजीशन पे है भैया एथर की रिस्टा। ये एक फैमिली ओरिएंटेड इलेक्ट्रिक स्कूटर है, फैमिली को ध्यान में रख के ज़्यादा बनाया गया है। और कंपनी तो दावा करती है कि इसका सीट इतना बड़ा है कि कोनो स्कूटर इतना बड़ा सीट प्रोवाइड नहीं करती है, वो चाहे पेट्रोल की हो चाहे इलेक्ट्रिक स्कूटर हो। साथ ही कंपेरिजन कर दिए थे ई ओला की Ola S one pro generation two से और होंडा एक्टिवा से, वो दोनों ही गाड़ी के सीट से इस गाड़ी का सीट बड़ा था। और ग्रेट खली तो ये पे मुक्का मारते हैं तब वो ये सीट नहीं टूटता है। वैसे लुक और डिजाइन के बारे में बात करते हैं तो लुक और डिजाइन बहुत हद तक आपको टीवीएस की आईक्यू जैसे देखने को मिल जाएगी, बड़ा बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा, सात इंचेस का टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। और जो बैटरी यूज किया गया है वो एथर की 450 एस सीरीज वाला यूज किया गया है। अब देखने वाली बात है कि कितना किलोवाट आवर का यूज किया जाएगा। वैसे ये गाड़ी छह अप्रैल को लॉन्च होने वाली है, छह अप्रैल के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ये गाड़ी जैसे ही लॉन्च होगी उस पर हम वीडियो बनाएंगे और वो आपको मिल सके। प्राइस के बारे में बात करें तो उम्मीद किया जा रहा है कि इसका प्राइस आपको एक लाख बीस हजार से एक लाख तीस हजार के करीब में देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं चौथा पोजीशन पर आने वाले इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में, वो है एम्पियर की N X G electric scooter Kanyakumari से जम्मू कश्मीर तक जा रही है, के टू के का राइड कर रही है, जौना के लेके ई इलेक्ट्रिक स्कूटर का बहुत ही बड़ा नाम हो गया है। और ई करने से इलेक्ट्रिक स्कूटर पर थोड़ा ट्रस्ट और भरोसा बन जाता है। वैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर के साथ आपको रिमूवेबल बैटरी पैक देखने को मिल जाएगा, पोर्टेबल और लॉन्ग सीट देखने को मिल जाएगा और डिजाइन भी आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर के साथ अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। पहला एक हजार कस्टमर जो उनकी इलेक्ट्रिक स्कूटर को खरीदेंगे उनको एक लिमिटेड एडिशन इलेक्ट्रिक स्कूटर दिया जाएगा जो उनकी के टू के राइड पूरी कर चुकी है। साथ ही आप लोग को बता दें कि ये में आपको सात इंचेस का टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। बैटरी के बारे में तो जानकारी नहीं है, लेकिन मिड ड्राइव मोटर का यूज किया गया है। कलर आपको blue, white, grey and red देखने को मिल जाएगा। ये इलेक्ट्रिक स्कूटर बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाली है, शायद अप्रैल या मई में ये गाड़ी लॉन्च होते हुए हमने सभी के दिख सकती है। इलेक्ट्रिक स्कूटर का प्राइस के बारे में बात करें तो एक लाख तीस हजार से लेके एक लाख चालीस हजार के करीब में इलेक्ट्रिक स्कूटर का प्राइस होना का संभावना है। अब भैया तीसरा पोजीशन पे है ब्रिस्क ईवी। ये इलेक्ट्रिक स्कूटर जितना रेंज प्रोवाइड करती है उतना रेंज अभी के टाइम पे इंडिया में कोनो इलेक्ट्रिक स्कूटर प्रोवाइड नहीं करती है। इलेक्ट्रिक स्कूटर 333 किलोमीटर का आईडीसी रेंज क्लेम करती है, जिसके कारण ई इलेक्ट्रिक स्कूटर काफी अटेंशन पा चुकी है और काफी हाइप भी मचा चुकी है। वैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको दो गो वेरिएंट देखने को मिल जाएगा, एगो ओरिजिन एंड एगो ओरिजिन प्रो। ओरिजिन प्रो की बात करें तो ओरिजिन प्रो में आपको 333 किलोमीटर का क्लेम्ड रेंज देखने को मिल जाएगा, 5.7 किलोवाट का मिड ड्राइव मोटर यूज देखने को मिल जाएगा, सात इंचेस का टच स्क्रीन डिस्प्ले दिया गया है, और आपको 6.9 किलोवाट का बैटरी दिया गया है, जो की मदद से ये तीन सौ तैंतीस किलोमीटर का रेंज प्रोवाइड कर देती है। तो भैया बनारस से पटना आराम से एक चार्ज कीजिए, चली जाइए, कोनो टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। इलेक्ट्रिक स्कूटर का एक्सपेक्टेड प्राइस डेढ़ लाख के करीब में है और देखने वाली बात है कि ये गाड़ी कब लॉन्च होती है। वैसे ये गाड़ी को लॉन्च होने का संभावना फेम थ्री सब्सिडी आने के बाद का है। अब भैया दूसरा का पोजीशन पे है टीवीएस की I Q S T. Electric scooter को पिछले कुछ दिनों पहले लॉन्च किया गया था, एक दो साल पहले, लेकिन ये इलेक्ट्रिक स्कूटर कोनो आदमी को मिली ही नहीं। जो लोग बुक किए थे वो बुक करके ऐसे ही देखते रह गए कि ईद का चांद कब निकलेगा, कब हमें इलेक्ट्रिक स्कूटर देखने को मिलेगी। लेकिन ईद का चांद निकल गया को हाली, लेकिन ई इलेक्ट्रिक स्कूटर टीवीएस के फैक्ट्री से निकलबे नहीं की। वैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर को एगो दूगो शोरूम में देखा गया है, जिसका वीडियो हमने भी देखा है, लेकिन ये इलेक्ट्रिक स्कूटर को रीलॉन्च किया जा सकता है और इलेक्ट्रिक स्कूटर का तो प्राइस बढ़ाया जा सकता है। वैसे काफी अच्छी एगो इलेक्ट्रिक स्कूटर है, 140 किलोमीटर का रेंज क्लेम करती है और दे भी देती है। जैसे कि हम टीवीएस आई क्यू के बारे में जानते हैं कि सौ किलोमीटर का रेंज क्लेम करती है तो सौ किलोमीटर रेंज दे देती है। Top speed 85 kilometre per hour का, तो वो भी काफी अच्छा लगा हमको, उतना भी रहना चाहिए एक इलेक्ट्रिक स्कूटर में। फैमिली ओरिएंटेड इलेक्ट्रिक स्कूटर है, टच स्क्रीन डिस्प्ले भी आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर में देखने को मिल जाएगा। तो काफी अच्छी एक इलेक्ट्रिक स्कूटर है, अगर ये इंडिया में आ जाती है तो बहुत ही बवाल मचाएगी। और इलेक्ट्रिक स्कूटर का नाम पे ही व्यूज चला जाता है यूट्यूब पे। वैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर का एक्सपेक्टेड प्राइस री लॉन्च किया जाएगा तो मुझे लगता है कि एक लाख पचास हज़ार से एक लाख सत्तर हज़ार के करीब में रखा जाएगा, जो कि थोड़ा महंगा हो जाता है। वैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर को फेम थ्री सब्सिडी आने के बाद लॉन्च किया जाने का उम्मीद है बहुत ही ज्यादा। अब बात करते हैं पहिलका नंबर की इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में। तो पहिलका नंबर पे है एक्टिवा। अब आप लोग सोच रहे होंगे एक्टिवा को हम कैसे ला दिए, इलेक्ट्रिक वाली एक्टिवा की बात कर रहे हैं हम। इलेक्ट्रिक वाली एक्टिवा आने वाली है बहुत ही जल्दी, जोना के लिए आप वेट भी कर सकते हैं। वैसे जैसे ही एक्टिवा इंडियन मार्केट में आएगी ना, बहुत सारी कंपनियों का छठी का दूध याद आने वाला है, क्योंकि एक्टिवा पेट्रोल में इतना बिकती है तो इलेक्ट्रिक में आएगी तो कितना बिकेगी ये तो हम उम्मीदें नहीं कर रहे हैं। तो चलिए एक्टिवा इलेक्ट्रिक के बारे में बता देते हैं। एक्टिवा को होंडा कंपनी बनाती है और होंडा कंपनी बहुत ही पुरानी कंपनी है। इनके साथ जो काम करती थी कंपनी है जैसे कि टीवीएस, बजाज, हीरो, वो सारे ही कंपनियां अपना अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर ला दिए हैं, लेकिन ये लेट किए हैं तो कुछ इनके दिमाग में जरूर चल रहा होगा। पहले तो ये मार्केट देख रहे होंगे, ओकरा बाद ये देख रहे होंगे कि कौना फील्ड में काम करने का जरूरत है। जैसे कि अभी इंडियन मार्केट में थोड़ी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर प्रॉब्लम है, साउथ इंडिया में तो थोड़ी बढ़िया भी है, लेकिन नॉर्थ इंडिया में थोड़ा हाल बुरा है, तो वो पे ध्यान दे रहे हैं। वहां पे ध्यान देने के बाद ये अपनी गाड़ी में एक स्वैपेबल बैटरी का ऑप्शन लेके आने वाले हैं और स्वैप स्टेशन को बड़ी अच्छी तरीके से इंडिया में स्टैब्लिश करना चाहते हैं, जो के बाद ये अपनी गाड़ी को इंडिया में लॉन्च करेंगे। वैसे इनकी दो गो इलेक्ट्रिक गाड़ी को एक्सपो में देखा गया है, जो में से एक थी ई एम वन एंड एक थी एस सी ई।
ये दोनों इलेक्ट्रिक स्कूटर में से कौन सी इलेक्ट्रिक स्कूटर इस साल तो जरूर आने वाली है इंडिया में और ई एक्टिवा के नाम पे ही बिकेगी। होंडा की इलेक्ट्रिक स्कूटर है, एक्टिवा के नाम पे काफी अच्छा पैसा कमा लेगी और पैसा तो इंडिया में बड़ी अच्छी तरीके से छापेगी। रेंज के बारे में आप लोग को बता देते हैं, अस्सी से सौ किलोमीटर तक का आपको रेंज देखने को मिल जाएगा और दो को पोर्टेबल बैटरी देखने को मिल जाएगा और टॉप स्पीड आपको अस्सी किलोमीटर के लगभग का देखने को मिल जाएगा। लॉन्चिंग के बारे में बात करें 2024 के लास्ट में नवंबर दिसंबर तक ये गाड़ी लॉन्च होने का बहुत उम्मीद है। हम बहुत ही उम्मीद लगा के बैठे हैं कि जल्दी होंडा एक्टिवा लॉन्च हो जाए इंडिया में। प्राइस के बारे में बता देते हैं, अभी कोनो आइडिया नहीं है, लेकिन जहां तक हमको लगता है कि जो इनकी पेट्रोल वाली गाड़ी है ओकरा से आपको 20 से तीस हजार रुपये महंगा देखने को मिलेगी। एकरा मतलब है एक लाख बीस हजार से लेके एक लाख तीस हजार के करीब में आपको देखने को मिल सकती है। चलिए यहीं पर करते हैं वीडियो को खत्म। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे भी आपको ईवी के कंटेंट ईवी कंटेंट पे मिलते रहें। और अभी भी आपके मन में कोनो प्रकार का क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो खत्म करते करते बोल देते हैं एक बार, हमने यही है ठाना, भारत को है स्वच्छ बनाना। जय हिंद, जय भारत।